तो ही गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो भाई kamini की फाइनली जो है रिप्लाई वीडियो आ चुकी है, जिसके लिए लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, बेताब थे। इवन लोगों ने ये तक बोल दिया था कि अरे इसके पास तो जवाब नहीं है, ये क्या जवाब देगी, क्योंकि इसकी पोल पट्टी तो ऑलरेडी खुल चुकी है, ये तो अच्छे से एक्सपोज हो चुकी है। फाइनली जो है kamini ने अपनी चुप्पी तोड़ दी है और सबसे पहले उन्होंने जो बात की वो की रिएक्शन चैनल्स के बारे में कि हमारे घर की बातें उन लोगों को कैसे पता, जो ऑन कैमरा जो चीज़ें आई नहीं, उन्होंने इतने टाइम पहले वीडियो बना के बता दी कि मेरा ऐसा, मैं ऐसे एज्यूम कर रही हूँ कि ये किचन के लिए ये सब तमाशा किया जा रहा है, किचन अलग करना चाहती है, और उनके घर में एक दिन पहले ही रात को ये बात हुई थी। तो ये बात हुई और नेक्स्ट डे जो है पब्लिक के सामने ये चीज़ें बता दी गई। तो इसी पे kamini ने बोला है कि बिना हमारे बताए, बिना हमारे पब्लिक प्लेटफॉर्म पे हमारी ये चीज़ें रिवील हुए, लोगों को कैसे पता चल जाती हैं सब चीज़ें। उन्होंने कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट ये कहा कि रिएक्शन चैनल जो है हमारे जो घर के मेंबर्स हैं उन लोगों के साथ जो है मिले हुए हैं। देखिए यहाँ पे मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी कि कभी भी किसी भी यूट्यूबर को और किसी भी रिएक्शन चैनल को कभी भी आपस में बात नहीं करनी चाहिए। हाँ, एक अच्छे, अच्छा बॉन्ड बनाने के लिए बात कर सकते हैं, लेकिन जब आप उनके ऊपर कोई भी वीडियो बना रहे हैं, कोई भी रिएक्शन दे रहे हैं या उनको आप क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, तो वहाँ पे ये चीज़ गलत हो जाती है। अब आप लोग बोलेंगे कि गलत क्यों हो जाती है? गलत इसलिए हो जाती है कि मान लीजिए आज अगर मैं kamini को रोस्ट कर रही हूँ या kamini को मैं क्रिटिसाइज़ कर रही हूँ और kamini से मैं जो है जाके कल को बात करूँगी, तो क्या मैं क्रिटिसाइज़ उसको कर पाऊँगी? क्या मैं उसकी गलतियाँ बता पाऊँगी? बिल्कुल भी नहीं। वो इसलिए क्योंकि kamini जब मेरे से बात करेगी ना, तो वो कहीं ना कहीं अपनी चीज़ें बताएगी। मेरा मतलब कि वो अपनी अच्छी चीज़ें बताएगी और दूसरे के बारे में वो बुरा ही बोलेगी। कोई भी इंसान जो होता है ना, वो कभी अपना पक्ष नहीं बताता, वो अपनी गलती कभी नहीं बताएगा। तो इसलिए कहीं ना कहीं मुझे alka की ये बात बहुत सही लगी थी, जो alka ने ये बोला था कि रिएक्शन चैनल वालों का यूज हो रहा है, जो चीज़ें वो खुद नहीं आके खुल के बता पाते या फिर अपने फैमिली मेंबर्स के अगेंस्ट नहीं बोल पाते, वो चीज़ें जो है रिएक्शन चैनल के थ्रू बताई जाती हैं। और फिर उसके बाद होता क्या है, हमेशा से हमने यूट्यूब में देखा है, रिएक्शन फील्ड में इतना टाइम हो गया देखते हुए, फिर क्या होता है कि जो रिएक्शन चैनल है लास्ट में रिएक्शन चैनल ही आके फंस जाता है, उन्हीं के ऊपर कोर्ट केस, ये वो लीगल एक्शन, ये सब चीज़ें होती हैं। बात करते हैं kamini की वीडियो की पॉइंट टू पॉइंट। सबसे पहला पॉइंट ये कि दो घंटे की जो वीडियो, वीडियो आई थी, तो उस पे जो है alka ने ये बोला, मैडम ने ये बोला कि भाई देवर और सास के ऊपर जो है ना मैं कार्रवाई करने जा रही हूँ, मैं जाके अभी महिला आयोग को कंप्लेन करती हूँ। और ट्वी-, हालांकि इनसे बिना पूछे जो है ट्विटर पे ट्वीट कर दिया गया, ऐसा kamini का कहना है कि मुझे पता भी नहीं था, ट्विटर पे ट्वीट कर दिया गया और उसके बाद मुझे बोला गया कि भाई आपको जो है ना एक कंप्लेंट देनी होगी, मतलब एक रिटर्न में आपको देना होगा, जिसके बाद आपके देवर और आपकी सास के ऊपर महिला आयोग कार्रवाई करवाएगी। लेकिन वहां पे kamini ने बहुत अच्छे सूझबूझ से काम लिया। kamini ने डायरेक्टली जो है मना कर दिया कि नहीं, मुझे ऐसा कोई भी चीज़ नहीं करनी है मेरी फैमिली के खिलाफ, चाहे वो मेरी देवर हो, मेरी सास हो। इवन kamini ने तो अभी तक यार दो घंटे की जो वीडियो आई थी उसका रिप्लाई तक नहीं दिया है। लेकिन हर बार जो है controversy करने का जो इल्ज़ाम है वो हमेशा kamini के ऊपर आता है कि kamini ही controversy करती है, बार बार यही चीज़ें ख़राब करती है घर में। एक ब्लेम और लगाया था कि मैंने इनको बहुत ज़्यादा जान पहचान दिलवाई है, ऐसे ऐसे शो दिलवाए हैं, और एक शो मैं और दिलवाना चाहती थी जहाँ पे नेहा आशीष तिवारी भी जा रही थी और इनको भी अप्रोच किया गया था, मैंने इनका नाम दिया था और ये कहीं ना कहीं वहाँ पे सेलेक्ट भी हो गई थी। लेकिन ajit भैया ने ऐन मौके पे आके सारी चीज़ें ख़राब कर दी, उन्होंने मना कर दिया साफ कि नहीं, ये वहाँ पर नहीं जाएगी। लेकिन ajit ने बिल्कुल साफ शब्दों में ये चीज़ें बोली कि यार जब हमारी किसी से कोई चीज़ है अभी ख़राब, ठीक है, हमारी कभी कोई चीज़ हुई थी तो मैं उस चीज़ को पहले क्लियर करूंगा ना, जाके अच्छे तरीके से मतलब बात करूंगा, उसके बाद ही हम कोई स्टेप आगे लेंगे उनके साथ। एज ए गेस्ट जो है kamini को वहां पे ले जाना चाहती थी, लेकिन kamini ने ये बोला कि मेरे ना जाने की वजह से इनका बहुत बड़ा लॉस हो गया, क्योंकि वो इवेंट ही कैंसिल हो गया और कहीं ना कहीं शायद इनकी कोई ऐसी मंशा रही होगी, शायद इनको कुछ ऐसा प्रॉफिट होता कि अगर ये वहां पे जाती तो वो इनका भरपूर लॉस हुआ। पॉइंट ये कि बहुत दिन से जो है kamini के ऊपर इल्जाम लग रहे हैं देवरानी की प्रेगनेंसी को लेके, क्या इसको पता नहीं था, ये जानबूझ के घूमने चली गई, इसको सब पता था ये कि घर में रहती है फिर भी जो है इतनी अकड़ है, इतनी गंदी है, फलाना ढिमकाना, बहुत सारी चीज़ें kamini के ऊपर लगी थी। लेकिन kamini ने उसका साफ शब्दों में जो है रिप्लाई किया कि मुझे नहीं बताया गया था, सिर्फ इस बात को मेरी सास और देवरानी की मम्मी, सिर्फ इन दो लोगों को ही पता था। एक छत के नीचे रहने के बाद भी जेठानी को इस चीज की भनक तक नहीं थी कि उनकी देवरानी प्रेग्नेंट है। सास को जो है मना किया गया था कि नहीं बताना, और ये बातें मैंने आज से बहुत दिन पहले वीडियो में भी बोली थी कि जो प्रेगनेंसी की बातें उठ रही हैं तो होता क्या है कि जब यार देवरानी जेठानी की नहीं बन रही, इतनी ज़्यादा जेलसी फैक्टर है इन लोगों के बीच में, तो होता है कि जब तक तीन चार महीने नहीं निकल जाते अच्छे से तो नहीं बताना। कुछ लोगों के मन में ये चीज़ें आ जाती हैं कि नज़र लग जाएगी, वो जो है पॉजिटिव नहीं है मेरे लिए, उसका जो है दिल मेरे लिए मतलब पॉजिटिव नहीं है, अच्छा नहीं सोच सकते शायद वो मेरे बारे में, तो मुझे अभी नहीं बतानी चाहिए। तो ये चीज़ मैंने पहले ही बोली थी कि शायद हो सकता है कि kamini को ये बात नहीं पता होगी, और kamini को ये बात तब पता लगी जब उनके साथ ये वाला हादसा हुआ, और वो भी दीदी ने उनको फ़ोन कर कर के ये बताया। ajit भैया ने कहा कि हमारा जीना हराम कर दिया था, एक तो हम ट्रैवलिंग में थे, ऊपर से इतना ज़्यादा परेशान थे, और kamini इतना ज़्यादा वहाँ पे रो रही थी ये बातें सुन के कि ये सब क्या हो गया। उनको इतना ज़्यादा मेंटली प्रेशर दिया जा रहा था, ये बोला जा रहा था बार बार कि कोई बात नहीं, जो हो गया सो हो गया, तुम ऐसे मत करो। जबकि kamini ये कहती है कि वो चीज़ें मैं अपने आप देख लेती, मुझे सब पता था कि मुझे उस टाइम क्या करना है क्या नहीं करना। पॉइंट ये कि चार यूट्यूबर्स के नाम लिए गए थे, सचिन, मनीषा, सपना, नेहा आशीष तिवारी और लखनीत।
इन चारों के बारे में भी इन्होंने बोला कि यार हमारी कोई दुश्मनी नहीं है किसी से। इन्होंने जो है गलत पोर्ट्रे करके उस चीज़ को बताया कि मैंने जो है सपना और नेहा आशीष तिवारी के साथ फ़ोटो लगाने से मना कर दिया था, जबकि उसके पीछे का रीज़न कुछ और था और ना ही हमारी ऐसी मानसिकता है कि हम जो हैं इस तरीके की अपने दिमाग में सोच रखें लोगों के लिए कि भाई वो अगर वीडियो है तो मैं अपनी फ़ोटो क्यों लगाऊं। नहीं, उसके पीछे का रीज़न ये था कि ये बार बार जो उनको बेचारी या फिर वो जो एक इनके ऊपर केस हुआ था उनके हस्बैंड वाला, तो उस चीज़ को लेके कहीं ना कहीं kamini ने मना किया था कि मुझे इन सब चीज़ों में मत धकेलो, मुझे यहाँ पर नहीं जाना, तो प्लीज़ आप मेरी फ़ोटो यहाँ से हटा दीजिए। लखन के लिए भी बोला गया कि मैंने लखन से दुश्मनी ले ली, इनके लिए ये ले ली, तो यार लखन से दुश्मनी क्यों ली, किसी और क्रिएटर से दुश्मनी लेने की ज़रूरत ही क्या है। पहली बात तो यही है ना, सबसे बड़ा पॉइंट तो यही है इनका कि यार क्यों जाना किसी के पंगे में, पड़ना ही क्यों है, क्यों लखन भैया से दुश्मनी ली। और लखन की दुश्मनी तो शायद सपना के लिए ही इनसे हुई होगी जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि वो सपना को अपनी बहन मानते हैं और कोई भी अगर सपना को परेशान करता है तो फिर वो अच्छे से उनको जवाब देते हैं। इन्होंने ये चीज़ भी बताई कि लखन को भी इतना ज़्यादा परेशान किया गया, बार बार फ़ोन करा करे गए, उसको इतना परेशान कर दिया, पता नहीं क्यों उनके घर जाना चाहती। बात करें अगर सपना की, स्नैपी गर्ल की, तो वहाँ पे उन्होंने ये चीज़ें क्लियर नहीं बताई, लेकिन यही बोला कि सपना के लिए बहुत गंदा बोला गया, लेकिन ये नहीं बताया उन्होंने कि सपना के लिए इन्होंने ऐसा क्या बोला। और ये तक बोला कि सपना जो है अभी तक इनके रडार में है, अभी भी जो है ना ये चाहती हैं कि मैं कुछ ना कुछ ऐसा करूं। सपना के लिए और नेहा आशीष तिवारी के लिए जो भी चीज़ें हुई हैं, इन्होंने पब्लिक से पूछा है कि आप लोग हमें कमेंट करके बताना कि क्या हमें वो बातें बतानी चाहिए। फिफ्थ पॉइंट ये कि देवरानी के जो पापा हैं उनके लिए भी गंदे वर्ड बोले गए, लेकिन ये नहीं बताया कि उन्होंने क्या बोले। जैसे सपना का नहीं बताया, ऐसे ही देवरानी के पापा के लिए नहीं बताया कि इन्होंने देवरानी के पापा के लिए ऐसा क्या बोला। अगर देवरानी को वो चीज़ पता लगती है तो क्या देवरानी अब उसी तरीके से शॉर्ट बनाएगी कि आज मुझे बहुत बुरा लगा है, आज मैं बहुत ज़्यादा हर्ट हुई हूँ, मैं अपने परिवार से ही टूट गई हूँ। जैसे कि उस टाइम पे उन्होंने फटाफट से उनकी एक वीडियो के बाद फटाफट से शॉर्ट्स बना डाला था। उन्होंने एक बार भी ये चीज़ नहीं देखी जाके कि क्या ये सच है, इस चीज़ का कोई प्रूफ है। जबकि उनके हस्बैंड ने जो है अपनी भाभी के लिए काफ़ी गंदा बोला था, मरने तक की बातें की थी कि कंधा नहीं देंगे, ये नहीं मिलेगा, वो नहीं मिलेगा, और वो सारी पब्लिक देख चुकी है। उस पर पता नहीं कितने सारे लाख लोग जो हैं उस वीडियो को देख चुके हैं, जो अपने कानों से सुन चुके हैं। तो यहाँ पे जो इनकी देवरानी की भी गलती है, सबसे पहले अपनी फैमिली से बैठ के बात करनी चाहिए कि क्या आपने इस तरीके के कोई ऐसे वर्ड बोले हैं मेरे लिए या मेरी बेटी के लिए या मेरे पापा के लिए, जो भी चीज़ें हैं। लेकिन अब kamini ने कहा है कि जो भी चीज़ें होंगी ना, वो अब जैसे ही वो लोग वापस आते हैं तो हम उन्हें बैठ के सारी चीज़ें बताएंगे कि आखिर हुआ क्या था, क्या-क्या बोला गया था उनकी फैमिली के लिए भी।
और रही बात देवर के साथ जाके मिल जाने की, पलटी मारने की, तो kamini ने ये कहा कि इनके ऊपर जो है कोई करोड़ों का केस हुआ है, उसकी वजह से जो है ना ये जाके उनकी मम्मी के पैरों में गिर गई, ताकि जो है ये उस केस से बच सके, या फिर ये कह लीजिए कि भाई जो भी निक्की की उस टाइम पे हालत ख़राब हुई थी, इनको कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि इस चीज़ का सारा ब्लेम कहीं मेरे ऊपर ना आ जाए, इसलिए ये फटाफट से वहाँ पर चली गई। साथ देवर के साथ controversy करने की उस टाइम पे तो kamini ने यहाँ पे मना किया कि भाई मैंने इनको मना किया था, समझाया था कि ये सब चीज़ें मत करो, लेकिन बार बार जो है ना इनको बोलना था कि ये बेचारी, मैं इसके लिए स्टैंड ले रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ। इवन इतनी ज़्यादा तारीफ़ कर रही थी ajit भैया की कि आपको बहुत अच्छी वाइफ मिली है, लेकिन वही बात है ना कि यार जब आपने इतना कुछ अच्छा किया उन लोगों के साथ तो आपको इस तरीके से नहीं बदलना चाहिए था। बदलने का मतलब आपकी सब बातें ये ऑफ कैमरा हुई थी तो आप ऑफ कैमरा ही इन चीज़ों को निपटाना था, सोशल मीडिया पर नहीं लेके आना चाहिए था। देखिए वही बात है ना कि भाई परिवार तो परिवार होता है, जब दो इंसानों के बीच में लड़ाई होती है और वो भी जहां ब्लड रिलेशन हो तो वहां पे चाहे उन दोनों की कितनी गलती रही होगी, लेकिन अगर तीसरा इंसान कोई वहां पे जाएगा ना तो बुरा वही बनेगा। इनके साथ शायद यही हुआ है। अगर बात करें फैमिली की तो देखिए जब भी कोई मुसीबत आती है किसी के ऊपर तो वहां पे ना सबसे पहले परिवार ही काम आता है, बाहर वाले बहुत बाद में काम आते हैं। तो किसी के भी फैमिली में इतना इंटरफेयर नहीं करना चाहिए और ना ही किसी को इतना ज़्यादा ट्रोल करना चाहिए कि वो इंसान मजबूर हो जाए। और बार-बार जो kamini को पोक किया जाता है, कभी कुछ बोल के कुछ बोल के, तो I think जो है वीडियो के आधार पे रिएक्शन देना चाहिए, अच्छा नहीं लगता क्योंकि कोई भी इंसान है हर्ट तो होता है। और रही बात देवरानी की, तो मैंने नहीं देखा अभी तक कि देवरानी को इस तरीके से किसी ने पोक किया हो, बहुत गंदा बोला गया हो, कुछ ऐसे इल्ज़ाम लगाए गए हो, बिल्कुल भी नहीं। गाइस आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो के ऊपर कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।